Start with the name of Allah, the most beneficent, most merciful. I am Farhatullah from the Department of Medical Lab Technology, Kohat University of Science and Technology. Today I am going to present water bath. First of all we discuss about water bath. आज हम डिस्कस करेंगे वाटर बाथ को। वाटर बाथ जो कि बहुत एक आम सा इंस्ट्रूमेंट है और तकरीबन हर छोटे बड़े लैब में इस्तेमाल होता है। आज हम वाटर बाथ के बारे में डिस्कस करेंगे कि वाटर बाथ है क्या चीज़ और कौन कौन सा इंस्ट्रूमेंट है और कौन सा इंस्ट्रूमेंट है और इसके पार्ट्स कौन कौन से है और इसका इस्तेमाल का तरीका क्या है और इसका एहतियात और प्रिकॉशन क्या है। Water bath, an instrument used for maintaining a uniform temperature throughout the fluid content in a container. एक कंटेनर के अंदर एक सॉल्यूशन है, ये पा या पानी है, हमने इसके अंदर यूनिफॉर्म टेम्परेचर को मेंटेन रखना है। इसके लिए जो इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल होता है इसे कहते हैं वाटर बाथ। वाटर बाथ क्या करता है कि फ्लूइड को हीट अप भी करता है और इसकी excessive evaporation of the fluid being heated, excessive evaporation भी इसका इसको रोकता है, इतना कि इसको हीट अप करता है ताकि वो इवापोरेट भी ना हो और इसका कंसंट्रेशन भी चेंज ना हो एक ख़ास वक्त में। फॉर एग्ज़ाम्पल 10 मिनट के अंदर हम एक सॉल्यूशन को गर्म करना है 10 मिनट के लिए 37 डिग्री सेंटीग्रेड पर, तो इतना टाइम में 37 डिग्री सेंटीग्रेड पर भी रोकता है और इसके अलावा इवापोरेशन भी नहीं देना। इसमें क्या क्या चीज़ें ख़ास तौर पर इस्तेमाल होते हैं। Heat a small amount of fluid or specific time with changing concentration by evaporation. Use incubate bottle of culture media liquid in flask or other large container and weigh incubating sample test tube reacts. वो एक कल्चर मीडिया हमने हीट किया और कोई लिक्विड सॉल्यूशन को फ्लास्क के अंदर बेकर के अंदर किया। ये कोई सॉल्यूशन है या कोई टेस्ट ट्यूब के अंदर हमने टेस्ट के सॉल्यूशन को हमने रोक रख दिया, वो हम वाटर बाथ के अंदर इसको रखते हैं ख़ास टेम्परेचर और एक ख़ास वक्त के लिए इसको हम इंक्यूबेटर करते हैं। और इसके बाद एक components parts a trap coating incubating material made of stainless steel or heat resistant glass with or without an insulated lid. Water bath में सबसे पहले ट्रप आता है जो कि कोटेड मटेरियल होता है और आम तौर पर हर मेटल या स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है।
या हीट रेजिस्टेंट ग्लास से बना हुआ है। जो ट्रे होता है जिसके अंदर पानी होता है इसे कहते हैं ट्रफ और इसके ऊपर लीड जो कुछ डिज़ाइन के अंदर लीड होता है और कुछ के अंदर नहीं होता है। इस ट्रफ ट्रे के अंदर लीड नहीं होता। दूसरा है an electric element to heat the water enclosed in the trough a thermometer to check the temperature. इसके अलावा इस ट्रफ के अंदर इलेक्ट्रिक एलिमेंट और इसके अलावा इस ट्रफ के अंदर इलेक्ट्रिक एलिमेंट होता है, मौजूद होता है, जो कि पानी को गर्म करने के लिए इस्तेमाल होता है और इसके अलावा इसके अंदर थर्मामीटर होता है। थर्मामीटर के ज़रिए हम टेम्परेचर को चेक करते हैं। फोर्थ वन है stirrer to circulate the water in the trough to maintain uniform temperature. कुछ मॉडल के अंदर स्टेरर होता है जिसके ज़रिए हम सॉल्यूशन को मिक्स करते हैं ताकि थ्रू आउट सॉल्यूशन है वो एक यूनिफॉर्म टेम्परेचर हो। ऐसा नहीं कि जहाँ पर इलेक्ट्रिक एलिमेंट है वहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा हो और जहाँ पर इलेक्ट्रिक एलिमेंट नहीं है वहाँ पर टेम्परेचर कम हो। तो स्टेरर इसलिए इस्तेमाल होता है कि हर तरफ एक सॉल्यूशन के अंदर ये टेम्परेचर यूनिफॉर्म हो। लास्ट वन है thermostat. A thermostat to maintain the temperature at constant level. इसके अलावा थर्मोस्टेट इसमें होता है, इसलिए होता है थर्मोस्टेट टेम्परेचर को कांस्टेंट लेवल पर रखने के लिए हम टेम्परेचर को वेरिएंट करने के लिए, इसको चेंज करने के लिए हम थर्मोस्टेट को इस्तेमाल। पार्ट्स ऑफ वाटर बाथ ये हमारे पास वाटर बाथ का एक मेन और सिंपल सा मिसाल है। ये हमारे पास ये ट्रप हो गया, ये एरिया ट्रप का है, इस ट्रप के अंदर एलिमेंट हो गया या इसका आउटलेट हो गया पानी निकालने का रास्ता है और ये इसके लेवल फोर हो गए और ये इसका ऊपर वाला कवर है और हर ये कंट्रोल बॉक्स है। यहाँ पर ये ऑफ ऑन का बटन हो गया, ये यहाँ पर थर्मोस्टेट हो गया, ये डिस्प्ले बार जो कि हमें डिस्प्ले में दिखाया है, टेम्परेचर दिखाता है और जब थर्मोस्टेट हम घुमाते हैं तो ये हमें बताता है कि कितने टेम्परेचर पर हमने इसको सेट करना है, थर्मोस्टेट थर्मोस्टेट को सेट करना है। ऑपरेशन वाटर बाथ का इस इस्तेमाल जिस तरह करना है और इसको हमने इवापोरेट किस तरह करना है। सबसे पहले fill the trough with clean water to a desired level and then and then switch on the machine.
इसको इसके अंदर हमने साफ़ पानी डालना है। कुछ कोशिश करें कि हम इसके अंदर डी आयोनाइज वाटर हो। इसके काफ़ी सारे फ़ायदे हैं, इंशाल्लाह आगे आएगा, वो डिस्कस करेंगे इसके फ़ायदे क्या है। सबसे पहले इसमें ट्रप के अंदर हमने पानी को डालना है एक मुनासिब मकदार में, एक मुनासिब मकदार में इसके मशीन, इस मुनासिब मकदार में इसके बाद इस मशीन को टर्न ऑन करना है, स्विच ऑन करना है। स्विच ऑन करने के बाद थर्मोस्टेट को अपने टेम्परेचर, डिज़ायर टेम्परेचर के ऊपर रखना है कि कितना टेम्परेचर हमने इसके ऊपर सेट करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल हमने जो बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री सेंटीग्रेड वो सेट करना है तो हम वो सेट करते हैं। इसके बाद थोड़ा सा वेट करेंगे कि पाँच मिनट के अंदर, आठ या दस मिनट के अंदर वो वाटर जो इस टेम्परेचर पर आ जाए। इसके बाद टेम्परेचर को थर्मामीटर के ज़रिए हम चेक चेक करना है। Set the thermostat to the desired temperature, allow the water to warm the temperature, check the temperature from the thermostat thermometer. जब टेम्परेचर डिज़ायर जो हमारा रिक्वायर्ड अचीव हो गया है, इसके बाद हमने क्या करना है, इसके बाद जो वाटर बाथ है, वाटर बाथ के अंदर डालना है, इसके अंदर सलूशन है। For prolonged incubation, plug the container with cotton wool to prevent water from trickling into them and the formation of condensation. Close the water bath lid. अगर हमें एक सॉल्यूशन इसको ज़्यादा देर के लिए वाटर बाथ के अंदर रखना है तो कोशिश करना है कि ये जो कंटेनर है या टेस्ट ट्यूब है या कोई और ऐसा इंस्ट्रूमेंट है तो इसको इसके ऊपर रखना या कॉटन के साथ इसको हमने बंद करना है ताकि इसके अंदर वाटर न जाए, फॉर्मेशन फॉर्मेशन और कंडेंसेशन न हो। कि अगर हम इसके अंदर टेस्ट ट्यूब रखेंगे और 30 मिनट के लिए इंक्यूबेटर करता है तो थोड़े बहुत पानी जो है वो ऊपर प्लेट से वापस टेस्ट ट्यूब के अंदर अंदर जा सकता है। इसी वजह से हम क्या करेंगे, हम टेस्ट ट्यूब को ऊपर थोड़ा कॉटन इसको बंद करना है। Care and maintenance of water bath. हमने किस तरह वाटर बाथ का ख्याल रखना है और किस तरह इसके अगर कोई मसला कोई मसला हो हो जाए इसको कैसे हल करना है। सबसे पहले clean the trough interior interior and change the water daily or use to deionize water the prevent Prevent encrustation with the salt in raw water. It also prevent the growth of fungi and algae. रोज़ाना के अंदर इस टब के अंदर नया पानी जो वो साफ साफ पानी रोज़ाना इसके अंदर डालता है। जब रात के वक्त या जब डे चेंज हो तो कोशिश करे कि कल वाला पानी वो डिस्कार्ड करे और फ्रेश पानी इसके अंदर डाले। डी आयोनाइज वाला वाटर इनके अंदर आयन न हो वो इस्तेमाल करे। Growth of micro organism in the water. Add bacterial agent water such as merthiolate and one in thousand. क्योंकि जब हम प्रोटीन वाला पानी इस्तेमाल करते हैं जो टैप वाटर है तो इसका क्या होगा, तो इस चारों तरफ जो कायल है इसके ऊपर इनक्रस्टेशन होगी, ये कायल जमा हो होता है, ये फिर डिफरेंट प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। अच्छा है कि डी आयोनाइज वाटर, इसका दूसरा फ़ायदा है कि मुख्तलिफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो फंजाई है इसके ग्रोथ को ये स्टॉप करता है और इसके ग्रोथ को ये प्रिवेंट करता है। अगर हमने माइक्रो अगर हमने माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ग्रोथ को स्टॉप करना है और वाटर बाथ के अंदर वाटर होता है, इसको मिनरल के माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसके अंदर वो ग्रोथ करते हैं, तो अगर हमने इस चीज़ को रोकना है तो थोड़ा सा बे थोड़ा सा बैक्टीरियल एजेंट जो वो वाटर बाथ के पानी के अंदर डालना है, ताकि तकरीबन एक लीटर पानी के अंदर वो हमने एक कतरा डाल देना है। अगर हमारे पास पाँच लीटर है तो इसमें फाइव एम एल डालते हैं। Keep keep the lid closed when not used in prevent evaporation of water. From time to time check the counter, check the water temperature. इसके अलावा क्या करना है, अगर इसके अंदर हमने सॉल्यूशन नहीं डाला तो हमने इसके लीड को क्लोज करना है ताकि पानी जो वो थोड़ा हल्का हल्का आहिस्ता आहिस्ता से इवापोरेट होता है, वो भी न कि वक्तन फ़वक्तन हमने क्या करना है, टेम्परेचर को इंटरनल और एक्सटर्नल टेम्परेचर को चेकअप करना है जो हमें डिस्प्ले पर टेम्परेचर मिल रहा है। Thermometer should place such always from the heating element wall, prepare stock, written SOPs covering use, care and maintenance of the water bath. जहाँ के हीटिंग एलिमेंट लगे हुए हैं या इसके करीब करीब वाल है, इसके साथ हमने टेम्परेचर को नहीं रोकना है। अगर हम टेम्परेचर को चेक करते हैं विद the thermometer, thermostat को हम हीट एलिमेंट या इसके करीब जो वाल है इसके साथ नहीं रखना, क्योंकि वो हमें हर फॉल्स टेम्परेचर शो करता है।
Before incubating sample check the temperature of the water is correct. Ensure level of water above the level of whatever being incubated. हमेशा कोई भी हमने सैंपल इसके अंदर इंक्यूबेट करना है तो वो इसके पहले हमने टेम्परेचर को चेक करना है कि इधर हमारे डिज़ायर टेम्परेचर है या नहीं। Ensure the level of water. कोई सॉल्यूशन है इस ट्यूब के अंदर हाँ तो हमने कोशिश करनी है कि जो वाटर के लेवल है वो सॉल्यूशन के लेवल से ज़्यादा हो। अगर वाटर का लेवल सॉल्यूशन के लेवल से कम हो तो हमारे सॉल्यूशन के अंदर जो नीचे वाला पार्ट है वो तो हीट हीट अप हो जाएगा तो इस फॉल्स रिजल्ट देगा। If there built up scale heater side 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 of the bath remove lemon juice or peeling. अगर ट्रप अगर ट्रप है ये जो इलेक्ट्रिक एलिमेंट है इसके ऊपर कुछ गंद जमा है या इसके ऊपर कोई मिनरल इसके ऊपर जमा हो गए तो इसको हमने किस तरह रिमूव करना है, इसको ये तो लेमन जूस को रिमूव करना है या टेन परसेंट सिट्रिक है इसको हमने इसके ज़रिए हमने रिमूव करना है। और टेन परसेंट सिट्रिक डाल दिया इस ट्रप के अंदर ट्रप के अंदर leave until the deposit has dissolved. Deposit जो डिजॉल्व के ऊपर है ये एलिमेंट डिपॉजिट जो एलिमेंट के ऊपर है ये इसके वॉल के ऊपर है, ये ट्रप सारे रिमूव ना हो। Every three to six month check the water bath plex wire plug for any loose connection. और हमेशा थ्री टू सिक्स मंथ महीनों में कम अज़ कम वाटर बाथ को अंदर से और बाहर से हर तरफ से एक एक चीज़ का चेकअप करना है ताकि इसके अंदर कोई प्रॉब्लम ना हो। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो इसको वक्त पर हल करे, कवर करे। थैंक्स।